गाइस वीडियो शुरू होने से पहले आप लोगों को ये बता दिया जाता है कि ये वीडियो Part -2 है। अगर आप लोगों ने Part -1 नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा, जाके Part -1 आप लोग देख सकते हो। धन्यवाद।
हाँ गाइस, अगर आप लोगों ने Part -1 अभी तक नहीं देखा है तो सबसे पहले आपको Part -1 देखना है, तभी आप लोग Part -2 को समझ पाओगे। तो यार इस वीडियो में मैं आपको top 5 one tap tips देने वाला हूं, जिनको फॉलो करके आप लोग एक बहुत ही बेहतरीन वन टैप प्लेयर बन सकते हो। तो यार हमारा जो सबसे पहला टिप्स है ये है नूब वॉक। देखो यार राइस्टार से लेके व्हाइट Ff तक, डैनी डेनियल से लेके मिया खलीफा तक सभी लोग ये टिप्स को फॉलो करते हैं।
Danny Daniels and Mia Khalifa Free Fire ID.
चला जा भोसड़ी के।
सॉरी मिस्टेक हो गया। राइस्टार से लेके व्हाइट Ff तक और रुक Ff से लेके विंसेंजो तक, चाहे भाई मोबाइल प्लेयर हो या फिर पीसी प्लेयर हो, सब लोग ये टिप्स का फॉलो करते हैं। भाई आप लोग जब नूब वॉक से किसी बंदे को वन टाइम मारने जाओगे तो वहाँ पे आपके पास क्या होगा, एक्यूरेसी होगा, टाइमिंग होगा, आपको एनिमी का पोजीशन देखने को मिलेगा, साथ ही साथ आप लोग वहाँ पे कौन सा ड्रैग मारोगे, मतलब सब कुछ बहुत ही बेहतरीन होता है। इसलिए आप लोगों को ट्राई करना है नूब वॉक। अभी बात करते हैं हमारे सेकंड टिप्स के बारे में, जो कि है रोटेशन ड्रैग। देखो यार वन टैप के साथ रोटेशन ड्रैग का एक अलग ही कनेक्टिविटी है। भाई आप लोग किसी भी प्रो प्लेयर का गेम प्ले उठा के देख लो, वो बंदा जब भी वन टैप मारने जाता है तो ऑलवेज रोटेशन ड्रैग का यूज करता है, क्योंकि भाई रोटेशन ड्रैग से क्या होता है कि एम एनिमी के बॉडी में नहीं चिपकता, एम का जो रिकॉयल है वो बहुत ही कम हो जाता है और वन टैप लगने का चांसेस बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। तो इसलिए आप लोग किसी भी अगर प्रो प्लेयर का गेम प्ले देखोगे तो वहां पे देखना कि बंदा 99% टाइम रोटेशन ड्रैग से वन टैप मारने की कोशिश करता है, जिसके वजह से उनका वन टैप इतना परफेक्टली वर्क करता है। अगर आपको रोटेशन ड्रैग मारना नहीं आता है तो मेरे चैनल में ही आपको रोटेशन ड्रैग के ऊपर वीडियो मिल जाएगा, तो आप लोग जाके इजीली देख सकते हो। अभी बात करते हैं हमारे थर्ड टिप्स के बारे में, जो कि है सीटअप प्रोसेस। तो भाई ये चीज मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूं कि आपको क्या करना है। देखो जब आप लोग वन टैप मारने जाते हो वहां पे क्या करते हो कि आप लोगों ने वन टैप मारने की कोशिश किया, वहां पे आपका वन टैप नहीं लगा, तो आप लोग दूसरे बार कोशिश करने जाते हो तो वहां पे भी आपका नहीं लगता है, तो आप लोग तीसरे बार वन टैप मारने जाते हो। तो आप लोग ऐसे करते हो। लेकिन यहाँ पे आपको एक चीज करना है, यहाँ पे आपको सीटअप वाला प्रोसेस करना है। मतलब क्या करना है कि आप लोग पहली बार वन टैप मारने गए और वहां पे आपका वन टैप नहीं लगा, तो यार आप लोग दूसरे बार ट्राई करें वन टैप मारने के लिए, लेकिन वहां पे भी आपका वन टैप नहीं लगा, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको तुरंत एक बार सीटअप कर लेना है और उसके बाद फिर वन टैप मारने की ट्राई करना है। तो देखो यार जब आप लोग यहाँ पे सीटअप कर लोगे तो वहाँ पे क्या होगा कि आपका एक्यूरेसी भी इंक्रीज हो जाएगा, आपका एम परफेक्शन हो जाएगा, तो आपका वन टैप लगने का चांस बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। तो यार आप लोग ज़रूर से ये प्रोसेस को एक बार ट्राई करके देखना और मुझे वीडियो में आके कमेंट करके बताना कि ये प्रोसेस आपका वर्क करा या फिर नहीं करा। अभी बात करते हैं हमारे फोर्थ टिप्स के बारे में, जो कि है रेंज। देखो यार वन टैप मारने के लिए सबसे बेस्ट रेंज कौन सा होता है, तो यार इसका आंसर है मिड रेंज। देखो भाई अगर आप लोग कोई भी लॉन्ग रेंज का वन टैप गन यूज कर रहे हो, जैसे M five hundred, Desert Eagle, Woodpecker, S V D, A C eighty, आप लोग कोई भी लॉन्ग रेंज का वन टैप का गन यूज़ कर रहे हो ना, तो वहाँ पे आपको ऑलवेज मिड रेंज से वन टैप मारने की कोशिश करना है, क्योंकि आप लोग मिड रेंज से वन टैप मारने की कोशिश करोगे ना तो वहाँ पे आपका वन टैप लगने का चांस भाई 90% से ऊपर रहता है, क्योंकि हर एक प्रो प्लेयर भाई मिड रेंज से ही वन टैप मारने की कोशिश करता है। अब देखो यहाँ पे सेम चीज़ है कि अगर आपके पास कोई भी शॉर्ट रेंज वाला वन टैप का गन है, जैसे M one eight eight seven या फिर एम टेन फोर्टीन या फिर स्पास, तो वहाँ पे आप लोग क्या करो कि वहाँ पे आप लोग शॉर्ट मिड रेंज का यूज़ करो। मतलब क्या है कि अगर एनिमी एकदम क्लोज रेंज में रहता है तो वो होता है शॉर्ट रेंज, और अगर एनिमी शॉर्ट रेंज से थोड़ा सा दूर की तरफ रहता है तो वो होता है मिड शॉर्ट रेंज, और एनिमी अगर शॉर्ट रेंज में ही थोड़ा सा ज़्यादा डिस्टेंस में रहता है तो वो होता है लॉन्ग शॉर्ट रेंज। तो आपको यहाँ पे मिड शॉर्ट रेंज यूज़ करना है अगर आप लोग कोई भी शॉर्ट रेंज का वन टैप का गन यूज़ कर रहे हो तो। तो अभी बात करते हैं हमारे फिफ्थ टिप्स के बारे में, जो कि है एनिमीज पोजीशन। देखो भाई एक स्पेसिफिक पोजीशन होता है एनिमी का, जिस पोजीशन में कोई भी प्रो प्लेयर हो या फिर लेजेंड प्लेयर हो, उस पोजीशन में एनिमी को वन टैप नहीं मार सकता है। और वो पोजीशन है कि अगर एनिमी फायर करते करते बहुत ही ज़्यादा मूवमेंट कर रहा है। हाँ भाई इस पोजीशन में कोई भी एनिमी को वन टैप मारना भाई इम्पॉसिबल है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, जो हेड होता है ना एनिमी हेड यहाँ पे ऑलवेज मूविंग करता है, जिसके वजह से एम तो या एनिमी का हेड तक पहुंच के भी रिकॉयल हो जाता है या फिर एम पहुंच ही नहीं पाता है। लेकिन यार एनिमी का कुछ स्पेसिफिक पोजीशन होता है जिसमें one tap hundred and one percent लगेगा ही लगेगा। देखो अगर एनिमी एकदम स्टील खड़ा है तो उस सिचुएशन पे अगर आप लोग वन टैप मारने जाओगे तो आपका one tap hundred and one percent लगेगा। अगर एनिमी का कैरेक्टर हवा में रहता है, मतलब जब एनिमी जंप करता है उसका कैरेक्टर हवा में आ जाता है, तो उस सिचुएशन पे अगर आप लोग वन टैप मारने जाओगे तो वहाँ पे भी आपका वन टैप लगेगा। या फिर एनिमी अगर आपके तरफ सीधा भाग के आता है या फिर भाग के कहीं चला जाता है या फिर लेफ्ट साइड या फिर राइट साइड में नूब वॉक करता है, तो उस सिचुएशन पे भी एनिमी को वन टैप लगने का चांसेस बहुत ही ज़्यादा रहता है। तो आप लोग एनिमी का इन स्पेसिफिक पोजीशन पर वन टैप मारने का कोशिश करो तो आपका hundred and one percent one tap लगेगा। तो गाइस यार ये वीडियो देख के अगर आपको कुछ भी फायदा हुआ है तो भाई वीडियो को एक लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, और आप लोग चैनल पे पहली बार आए हो तो भाई सब्सक्राइब कर लेना।